Hello students, a warm welcome to our session. Today we will discuss about current affair of October week 3. आज हम लोग बात करेंगे OCTOBER WEEK 3 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पर। अच्छे तरीके से देखिएगा और उसके साथ साथ हर एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो मैं आप लोगों को उसके साथ साथ प्रोवाइड करूंगा उससे भी आप लोगों को अच्छे तरीके से देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट न्यूज के साथ। और आज का हमारा पहला न्यूज आता है ये, the central government Central government has recently approved India's first cable cum suspension bridge across Krishna River connecting Telangana and Andhra Pradesh. तो सिंपल सा क्वेश्चन आया कि इंडिया का पहला पहला, क्योंकि जब भी कोई इंडियाज फर्स्ट या वर्ल्ड्स फर्स्ट हो वैसे भी हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। India's first cable cum suspension bridge, India का पहला पहला केबल कम सस्पेंशन ब्रिज कहां पर लगाया जा रहा है? कृष्णा रिवर पर, जो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को आपस में कनेक्ट करेगा। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को कनेक्ट करने वाला इंडिया का पहला पहला केबल कम सस्पेंशन ब्रिज, मतलब केबल ब्रिज लगाया जा रहा है। ठीक है, तो देख लीजिएगा यहां पर पता चल चुका है कौन सी रिवर पर इसे बनाया जा रहा है, कृष्णा रिवर पर। कौन सी रिवर है? कृष्णा रिवर पर। इस ब्रिज की बात करें, the bridge has been approved at a total cost, इसके ऊपर 1082.56 करोड़ की कॉस्ट आने वाली है। 30 मंथ में बनकर यह तैयार हो जाएगा। 3 किलोमीटर लंबा ये ब्रिज होगा जो रिड्यूस कर देगा distance between the Hyderabad and Tirupati. Tirupati को और हैदराबाद के बीच का 80 किलोमीटर का डिस्टेंस ये ब्रिज कम कर देगा, जो बनाया जा रहा है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बीच कृष्णा रिवर पर। ये इंडिया का पहला पहला सस्पेंशन कम केबल ब्रिज होगा, याद रखिएगा। तो ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडियाज फर्स्ट है। कहां बनाया जा रहा है, कितने किलोमीटर का है, कितनी कोस्ट से बनाया जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ इतनी चीजें आपको याद रखनी है। ठीक है, चलो आगे बात कर लेते हैं अपने सेकंड न्यूज पर। फर्स्ट न्यूज कवर होता है, सिंपल सा न्यूज था, इंडिया का पहला पहला सस्पेंशन ब्रिज वाला। ठीक है, चलते हैं। और इंडिया के पहले सस्पेंशन ब्रिज से मेरे को वो वर्ल्ड रिकॉर्ड याद आ गया। याद करो वो पिछली क्लास में आपको पढ़ाया था कि वर्ल्ड का सबसे लंबा ग्लास ब्रिज वो कहां पर बना था। वर्ल्ड का सबसे लंबा ग्लास ब्रिज कहां पर बना था? वियतनाम के अंदर। याद है ना, उसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था, गिनीज बुक्स ऑफ रिकॉर्ड में शामिल हुआ था, वर्ल्ड का सबसे लंबा ग्लास ब्रिज। चलो आगे बात करते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट आता है union minister of state electronic and IT Rajeev Chandrasekhar has flagged off first Semicon India Future Design Road Show in Gandhinagar, Gujarat. Semicon, Semiconductor India Future Design Road Show. Semiconductor को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाने के लिए सभी को पता है सेमीकंडक्टर की इंडिया में डिमांड तो बहुत ज्यादा है, लेकिन प्रोडक्शन है नहीं। तो अब सेमीकंडक्टर को ज्यादा से ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है। अभी तुम्हें मैंने पढ़ाया था कि सेमीकॉन कॉन्फ्रेंस भी हुई थी और इंडिया के अंदर पहला पहला स्टेट बना था कौन सा? हमारा गुजरात। इंडिया के अंदर पहला पहला स्टेट बना था गुजरात जिसने सेमीकॉन पॉलिसी को अडॉप्ट कर लिया था। सेमीकॉन इंडिया जो है वो future design road show Gandhinagar Gujarat में हुआ, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, सेमीकंडक्टर पॉलिसी को अपनाने वाला इंडिया का पहला स्टेट जिन्होंने अपने स्टेट की अपनी सेमीकंडक्टर पॉलिसी को लॉन्च किया है, जिसमें यह कहा है कि जो भी सेमीकंडक्टर बनाने वाली कंपनीज हैं उनको स्पेशल इंसेंटिव दिया जाएगा गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा। और वो था हमारा कौन सा? गुजरात। देखो यहाँ पर लिखा भी है Gujarat become the first state to launch Semicon policy, और we can say that semiconductor policy को अपनाने वाला इंडिया का पहला स्टेट कौन सा था? गुजरात। और अभी हाल ही में Semicon India future design road show भी कहां पर हुआ? गुजरात के अंदर हुआ है। ठीक है, सेमीकंडक्टर पे सबसे ज्यादा प्रमोशन कौन दे रहा है? गुजरात दे रहा है। चाहे वो रोड शो करवाना हो, चाहे वो सेमीकॉन पॉलिसी को अडॉप्ट करने वाला पहला स्टेट बना हो, कौन सा बना है? गुजरात बना है। ठीक है, ये दोनों के दोनों पॉइंट क्लियर हो गए। ठीक है, दो न्यूज अभी हम लोगों ने पता की है, कौन कौन से? एक तो सेमीकॉन पॉलिसी वाला, सेमीकॉन रोड शो वाला, दोनों के दोनों गुजरात में। और एक हम लोगों ने कौन सा पढ़ा था? ब्रिज, इंडिया का सबसे बड़ा सस्पेंशन ब्रिज कहां पर पहला पहला कहां पर बनाया जा रहा है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं अपने थर्ड न्यूज की ओर। अगला आता है हमारा, हमारे पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस के minister Hardeep Singh Puri has inaugurated Asia's largest compressed bio, bio gas plant in Sangrur, Punjab. Punjab के अंदर बनाया जा रहा है एशिया का सबसे बड़ा, एशिया का सबसे बड़ा बायोगैस का प्लांट। एशिया का सबसे बड़ा बायोगैस का प्लांट कहां पर बनाया जा रहा है? कंप्रेस्ड बायोगैस का प्लांट ये बनाया जा रहा है संगरूर पंजाब में। ठीक है, अब इसमें ये किस इनिशिएटिव में आता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक इनिशिएटिव है, प्लान है सतत योजना। सतत मतलब sustainable alternative toward affordable transportation, sustainable alternative toward affordable transportation. तो उसके अंदर ये सतत की फुल फॉर्म है sustainable alternative toward affordable transportation. इसके अंदर आता है हमारा कौन सा, ये जो एशिया का सबसे बड़ा लगा है कंप्रेस्ड बायोगैस का प्लांट, कहां पर लगा है? संगरूर पंजाब में। बस इतना से याद रखना, सतत प्लान। जैसे एग्जाम में ना पिछले आप लोगों ने देखा होगा कि देखा था उसके अंदर यूनिवर्सिटी वाले जैसे जब पहले होते थे अलग-अलग यूनिवर्सिटी के, तो उसमें भी ऐसे ऐसे प्लान्स वाले क्वेश्चन आते थे। आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछ लिया, Satat plan is associated with which, आपका आंसर क्या होगा? सतत प्लान किस चीज से रिलेट करता है? कोई भी गैस जो जैसे कंप्रेस्ड बायोगैस से रिलेट करता हुआ हमारा सतत प्लान है। ठीक है, अब आगे बात ये चल रही है, एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस का प्लांट लगा कहां पर? संगरूर में लगा। कौन से इनिशिएटिव के अंडर लगा है? सतत इनिशिएटिव के अंदर। हाँ, पंजाब में। चलिएगा, ये भी आपको क्लियर हो गया। फिर चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर, अगले न्यूज की ओर। अगला आता है हमारा world spice congress. World spice congress होगी अगले साल सिक्सटींथ से लेकर एटीन्थ फरवरी 2023। सिक्सटींथ टू एटीन्थ फरवरी 2023 में होनी है वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस। ये होनी है नवी मुंबई महाराष्ट्र के अंदर। नवी मुंबई महाराष्ट्र के अंदर, जिसको ऑर्गेनाइज कर रहा है spice board of India. Spice board of India, spice board of India इसको ऑर्गेनाइज कर रहा है, क्योंकि सभी को पता है फर्स्ट ऑफ दिसंबर से, फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 से इंडिया के पास जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी आ रही है। अब जब इंडिया के पास जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी आ गई तो जी ट्वेंटी कंट्रीज की मीटिंग होगी, तो उसी के अंदर ही, उसी के जैसे मोदी जी ने अनाउंस किया था कि जी ट्वेंटी की हम लोग मीटिंग करवाएंगे, कितनी जी ट्वेंटी की अप्रोक्सीमेटली मीटिंग हो जाएंगी यहां पर, कितनी 200 मीटिंग करवाने के बारे में बोला है अभी हाल ही में। ठीक है, तो बात आगे चलती है वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस पर। वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस पर, तो वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस कहां पर? मुंबई के अंदर। कहां? मुंबई के अंदर होनी है। कब? 16 से लेकर 18 फरवरी 2023 को। 16 से 18 फरवरी 2023 को मुंबई महाराष्ट्र के अंदर। ठीक है, याद रख लेना। इसको करवा कौन रहा है? Spice board of India. जब जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी किससे, किसके हाथ में आ रही है? वो आ रही है इंडिया के हाथ में, जो 1 दिसंबर 2022 से thirty first, thirtieth of November 2023 तक इंडिया के पास रहेगी। इसकी थीम क्या होगी? इस जो कांग्रेस की थीम क्या होगी? थीम रहेगी vision 2030 spice. Vision 2030 spices. Spices की फुल फॉर्म इन्होंने बनाई है sustainability, productivity, innovation, collaboration, excellence and safety. Sustainability, productivity, innovation, collaboration, excellence and safety. ये स्पाइसेस की फुल फॉर्म अभी इन्होंने डिसाइड की है। फोर्टीन्थ वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस कहां पर होनी है, सिर्फ इतना सा याद रखना है। ठीक है, चलो मुंबई में होनी है, मुंबई में होनी है तो मुंबई के बारे में सारी एडिशनल इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। सबसे पहला मुंबई ने बोला है कि अपने आप को 2050 तक क्या कर लेंगे, जीरो कार्बन इमिशन बना लेंगे, बताया था मैंने आपको। उसके साथ महाराष्ट्र ने बोला है has become the first state in India to develop the website based migration tracking system. Migration tracking system को बनाने वाला, माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप को बनाने वाला इंडिया का पहला स्टेट वो कौन सा है? महाराष्ट्र है। ठीक है, महाराष्ट्र में औरंगाबाद सिटी का नाम चेंज करके संभाजी नगर रख दिया गया है। ओके, महाराष्ट्र के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर अभी हाल ही में environment insight exposure data from Google, तो ये जो देखो गूगल पर जो डाटा आता है ये सारा का सारा लोकेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर एनवायरमेंट की सारी इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि इस प्लेस पर एयर क्वालिटी कैसी है, इस प्लेस पर बिल्डिंग एमिशन कितना है, ट्रांसपोर्टेशन इमिशन कितना है, सोलर रूफटॉप कितने, मतलब आप गूगल मैप से ये सारी चीजें चेक कर पाओगे। ऐसा करने वाला पहला शहर जो बना औरंगाबाद स्मार्ट सिटी बना महाराष्ट्र का। और महाराष्ट्र ने नीति आयोग की तर्ज पर क्या बनाया, अपना ऑर्गेनाइजेशन। तुम्हें मैंने प्लानिंग कमीशन नीति आयोग पढ़ा रखा है ना, प्लानिंग कमीशन नीति आयोग याद है ना। अब प्लानिंग कमीशन तो खत्म हो गया था, उसकी जगह नीति आयोग बना था, है ना। अब ना नीति आयोग तो सेंट्रल लेवल पर काम करता है, national institution for transforming India, government का थिंक टैंक होता है, गवर्नमेंट का थिंक टैंक होता है, जो भी सोचने विचारने का काम है सारा का सारा गवर्नमेंट के लिए पॉलिसी बनाना कौन करता है, ये हमारा नीति आयोग करता है। तो महाराष्ट्र की गवर्नमेंट को ये नीति आयोग बहुत अच्छा लगा। महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने कहा हम भी बनाते हैं ऐसा ही कुछ इंस्टीट्यूशन, हम भी बनाते हैं उसकी तरह ही नीति आयोग की तरह ही स्टेट लेवल का इंस्टीट्यूशन। जो हमारा नीति आयोग तो सेंट्रल लेवल पर है, इन्होंने बना दिया मित्रा। नीति आयोग की तर्ज पर क्या बना दिया, मित्रा। मित्रा की फुल फॉर्म है Maharashtra institute for transformation. Maharashtra institute for transformation, ये इन्होंने क्या बना दिया, मित्रा। तो याद रखना है नीति आयोग की तर्ज पर अभी हाल ही में कौन सी स्टेट ने अपना खुद का ऑर्गेनाइजेशन बनाया है, अपना खुद का थिंक टैंक बनाया है, वो है महाराष्ट्र। ये सारी बातें महाराष्ट्र के बारे में थी, एक बार दोबारा देख लीजिएगा। वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस अगले साल महाराष्ट्र के अंदर मुंबई में होनी है 16 टू 18 फरवरी 2023 में। मुंबई महाराष्ट्र अपने आप को 2050 तक जीरो कार्बन इमिशन प्लेस बना लेगा, ठीक है। उसके साथ साथ महाराष्ट्र ने अभी हाल ही में माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप को बनाया है। महाराष्ट्र में औरंगाबाद सिटी का नाम चेंज करके संभाजी नगर रख दिया गया है। महाराष्ट्र में environmental insight exposure data from Google, तो गूगल के थ्रू आप वहां पर जो लोकेशंस का अलग-अलग से डाटा देख सकते हैं कि वहां पर बिल्डिंग एमिशन कितना है, सोलर रूफटॉप कितने हैं, एयर क्वालिटी क्या है, ट्री कवर कितना है, ये सारी चीजें दे सक, देख सकते हैं। और नीति आयोग की तर्ज पर अपने खुद का जो ऑर्गेनाइजेशन बनाया है वो भी महाराष्ट्र ने बनाया, जिसका नाम रखा मित्रा। मित्रा की full form Maharashtra Institute for Transformation, Maharashtra Institute for Transformation. ठीक है, तो ये था महाराष्ट्र के बारे में सारी बातें। एडिशनल इंफॉर्मेशन भी बता दी और मेन न्यूज क्या था वो भी आपको क्लियर हो गया। तो मेन न्यूज तो पता होना ही होना चाहिए, उसके साथ साथ जो भी एडिशनल इंफॉर्मेशन है उसे भी अच्छे तरीके से समझना है। ठीक है, और ये बार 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 रिवाइज करवाता चला जाऊंगा। जैसे स्टेट के बारे में एक क्वेश्चन आया, प्रीवियस वाले पुराने सारे सारे रिवाइज कर लो, तभी याद हो पाएंगे। अगला पॉइंट आता है हमारा, Prime Minister Narendra Modi has attended a bilateral meeting with the United Nation Secretary General H E Mister Antonio Guterres and has launch a Mission Life. Prime Minister Narendra Modi ji ने अटेंड की एक मीटिंग यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटारेस के साथ। इन्होंने लॉन्च किया मिशन लाइफ। मिशन लाइफ गुजरात के अंदर, गुजरात के अंदर जो केवड़िया है वहां पर ये मिशन लाइफ को लॉन्च किया गया। मिशन लाइफ को लॉन्च किया गया। लाइफ की फुल फॉर्म है lifestyle for environment, lifestyle for environment. किसकी फुल फॉर्म है? ये लाइफ की फुल फॉर्म है। अभी ना एंटोनियो गुटारेस गुजरात में आए थे। जब एंटोनियो गुटारेस गुजरात में आए थे तो सिंपल सी बात है, वहां पर नरेंद्र मोदी जी ने मुलाकात की और इन दोनों ने मिलकर गुजरात के केवड़िया में शुरू किया एक mission lifestyle for environment, lifestyle for environment, जिसका मेन मोटिव क्या है? The mission life life lifestyle for environment aims to nudge individual and communities to practice a lifestyle that is that is synchronous with the nature and does not harm it. मतलब हमारा ऐसा कोई भी एक्शन ना हो, कोई भी कम्युनिटी का, कोई भी इंडिविजुअल का ऐसा कोई एक्शन ना हो जो नेचर को हार्म पहुंचाने वाला हो। हमारा जीवन पूरा का पूरा नेचर पर डिपेंड करता है, सभी को पता है। वो दोनों में ना पैरेललिटी लानी है, हमारा जीवन और हमारे नेचर में, दोनों में पैरेललिटी लाने के लिए ये लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट नाम का मिशन अभी हाल ही में मोदी जी और एंटोनियो गुटारेस ने शुरू किया है। तो ये पॉइंट आप लोगों का क्लियर हो चुका है। यहां पर ये, और एक और बात यहां पर बतानी थी, जब एंटोनियो गुटारेस इंडिया में आए थे गुजरात में, तो ना वो इंडिया के पहले सोलर विलेज में भी गए थे, और मैंने आप लोगों को पढ़ाया हुआ है।
अभी लास्ट टू लास्ट क्लास में शायद पढ़ाया था, इंडिया का पहला सोलर विलेज कौन सा है जहाँ पर एंटोनियो गुटारेस जी गए थे उसको विजिट करने के लिए। वहाँ पर हर एक घर की छत पर सोलर पैनल लगे हुए हैं और बढ़िया तरीके से सब कुछ सोलर एनर्जी से चलता है। तो गाँव का नाम याद है? Modhera, M O D H E R A, Modhera. कहाँ पर पड़ता है? गुजरात में। गुजरात का ये गाँव मोधेरा, ये इंडिया का पहला पहला सोलर विलेज बना था। इंडिया का पहला पहला सोलर विलेज बना था। याद रखिएगा, इंडिया का पहला सोलर विलेज मोधेरा, मोधेरा गुजरात में है। नरेंद्र मोदी जी के साथ यहाँ पर एंटोनियो गुटारेस भी गए थे। एंटोनियो गुटारेस के साथ मोदी जी ने स्टार्ट किया एक मिशन, मिशन लाइफ। लाइफ के फुल फॉर्म है लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। ठीक है, क्लियर हो गया, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। चलते हैं अपने अगले न्यूज की ओर। अगला न्यूज आता है हमारा ये, prime minister Modi ji has inaugurated the headquarter of Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. Indian National Space Promotion and Authorisation Centre का हेडक्वार्टर अभी हाल ही में नरेंद्र मोदी जी ने इनोग्रेट किया। कहां पर? अहमदाबाद गुजरात में। ओके, अहमदाबाद गुजरात के अंदर अभी हाल ही में नरेंद्र मोदी जी ने इनोग्रेट किया हेडक्वार्टर कौन से ऑर्गेनाइजेशन का? Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. Indian National Space Promotion and Authorisation Centre का हेडक्वार्टर का उद्घाटन मोदी जी ने कहां पर किया है? गुजरात में। तो गुजरात के बारे में ये वाली इंफॉर्मेशन भी हो गई, ये वाली इंफॉर्मेशन भी हो गई। और गुजरात के बारे में तुम्हें ये भी पता है, गति शक्ति यूनिवर्सिटी है ना, गति शक्ति यूनिवर्सिटी, अभी गति शक्ति मिशन आया था, पहले रेलवे यूनिवर्सिटी होती थी गुजरात में, उसका नाम चेंज करके गति शक्ति बना दिया। पहले इंस्टीट्यूट होता था सिर्फ और सिर्फ रेलवे इंस्टीट्यूट, जिसमें रेलवे से रिलेटेड कोर्स कराए जाते थे। अब क्या हो गया, अब उसको गति शक्ति यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट कर दिया। अब रेलवे के साथ साथ उसमें एयरवेज, वाटरवेज, रोडवेज सारे के सारे उसमें कोर्स कराए जा रहे हैं ये गति शक्ति यूनिवर्सिटी में। ओके, पॉइंट क्लियर है। उसके बाद आगे अगर मैं बात कर लेता हूं तो गुजरात के अंदर गति शक्ति यूनिवर्सिटी पता चल गया। नेशनल गेम्स यही है ना, थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स अभी कहां पर हुए थे? गुजरात के अंदर हुए थे। Ahmedabad city, Ahmedabad city Times magazine list के अनुसार वर्ल्ड का ग्रेटेस्ट प्लेस बना, वर्ल्ड का ग्रेटेस्ट प्लेस बना। और गुजरात ने सेमिकॉन पॉलिसी को अपनाया, पहला स्टेट, अभी अभी बताया, सेमिकॉन पॉलिसी को अपनाने वाला पहला स्टेट गुजरात बना है। और उसके साथ साथ वर्ल्ड का पहला compressed natural gas terminal, world का पहला compressed natural gas terminal भावनगर गुजरात में लगाया गया है। वर्ल्ड का पहला पहला कंप्रेस्ड नेचुरल गैस टर्मिनल कहां पर लगा है? गुजरात के भावनगर में लगाया है। उसके साथ साथ अहमदाबाद, अहमदाबाद को बना रहे हैं वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स सिटी। अहमदाबाद को बनाया जाएगा वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स सिटी। ये अभी किसने बोला है? अमित शाह जी ने बोला है। तो ये सारी बातें गुजरात के बारे में है। एक बार दोबारा देखते हैं। देखिएगा मिशन लाइफ, मिशन लाइफ अभी हाल ही में statue of unity Ekta Nagar Kevadia Gujarat में नरेंद्र मोदी जी और उनके साथ साथ किसने? एंटोनियो गुटारेस ने लॉन्च किया है। ठीक है, लाइफ की फुल फॉर्म पता चल गया। Second point, Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. Indian National Space Promotion and Authorisation Centre का हेडक्वार्टर अभी ये भी नरेंद्र मोदी जी ने अहमदाबाद गुजरात में इनोग्रेट किया है। ठीक है, इंडिया की पहली पहली गति शक्ति यूनिवर्सिटी, ओके, गति शक्ति यूनिवर्सिटी, ये अगर मैं बात कर लेता हूं तो गति शक्ति यूनिवर्सिटी ये कहां पर बनी है? ये भी गुजरात के अंदर बनाई गई है। उसके साथ साथ और बात करें तो हमारा यहां पर अगला पॉइंट आता है नेशनल गेम्स। नेशनल गेम्स अभी कहां पर हुए थे? गुजरात में हुए थे। Ahmedabad city, Ahmedabad city Times magazine के अनुसार वर्ल्ड का ग्रेटेस्ट प्लेस बनी है। उसके साथ साथ सेमिकॉन पॉलिसी को अपनाने वाला पहला स्टेट गुजरात है। वर्ल्ड का पहला पहला कंप्रेस्ड नेचुरल गैस टर्मिनल कहां पर खोला गया है? भावनगर गुजरात में। ठीक है, और एक और इंफॉर्मेशन बताऊं, ये जो ये गति शक्ति यूनिवर्सिटी बनी है ना, इसके पहले पहले चांसलर पता है कौन बने हैं? इसके पहले पहले चांसलर, चांसलर की अगर मैं बात कर लेता हूं तो वो बने हैं अश्विनी वैष्णव। ओके, अश्विनी वैष्णव, याद रखिएगा, अश्विनी वैष्णव इसके पहले पहले चांसलर भी बने हैं। ठीक है, वैसे आगे करंट अफेयर आएंगे उसमें मैं पढ़ाऊंगा भी। इसके पहले पहले चांसलर कौन बने हैं? अश्विनी वैष्णव। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की ओर, और हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है ये Union Minister of Defence Rajnath Singh has launch Maa Bharti के सुपूत, मां भारती के सुपूत website for the contribution of armed forces battle, armed forces battle casualties welfare fund at a function organized at the National War Memorial Complex in New Delhi. The website will enable people to contribute online directly into the fund. मतलब कोई भी अगर आर्म्ड फोर्सेस में अपना डोनेशन देना चाहता है ठीक है, आर्म्ड फोर्सेस में डोनेशन देने के लिए एक स्पेशल वेबसाइट लॉन्च की गई है, माँ भारती के सुपूत वेबसाइट। बस इतनी सी बात याद रखनी है। आर्म्ड फोर्सेस में डोनेशन देने के लिए एक स्पेशल वेबसाइट लॉन्च की गई है। The name of that website is Maa Bharti के सुपूत वेबसाइट। ओके, बस इतना सा। आर्म्ड फोर्सेस पता ही हैं, उसके साथ साथ आपको सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस भी पता है, वो जो सात होती हैं, बीएसएफ हो गई, आसाम राइफल हो गई, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, सारी मैंने आपको पढ़ा रखी है। प्रीवियस वाले पॉइंट आप लोगों ने अच्छे तरीके से अगर देखे हैं, प्रीवियस क्लासेस जो मैंने आप लोगों को पढ़ा रखी है, आपको पता चल गया होगा। आगे चलते हैं फिर अगले पॉइंट की ओर। अगला आता है Union Minister of Commerce and Industry has recently awarded most popular GI award, मतलब सबसे ज्यादा popular geographical indication award. Geographical indication award किसको दिया गया है? वो दिया गया है Hyderabadi haleem. Hyderabadi haleem recently got most popular GI award. Most popular geographical indication award किसे मिला है? वो मिला है हैदराबादी हलीम को। ठीक है, याद रखिएगा, हैदराबादी हलीम को दिया गया है most popular GI award. GI तो पता है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, आपके लिए स्पेशल वीडियो भी बना रखी है। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग होता है, हमारे देश में बनी हुई है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री, जो अलग-अलग प्रोडक्ट को जीआई टैग देती है, है ना। अभी हाल ही में बहुत सारे प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया गया था। फिर उसके बाद स्टेट वाइज डाइवर्सिफिकेशन होता है, सबसे ज्यादा कौन से स्टेट को जीआई टैग मिले हैं। ठीक है, अभी थोड़े दिन पहले ही प्रॉपर पूरा का पूरा जीआई टैग का स्ट्रक्चर मैंने आपको समझाया था। जीआई टैग को देता कौन है, पहला पहला जीआई टैग किसे दिया गया था, दार्जिलिंग की चाय को, है ना। ये सारे पॉइंट मैंने आपको पढ़ा रखे हैं, बट अभी बस ये देख लेना most popular GI tag award किसको मिला है। Most popular GI tag award जो मिला है वो मिला है हैदराबादी हलीम को। हैदराबादी हलीम को ये मोस्ट पॉपुलर जीआई टैग का अवार्ड दिया गया है। इसमें वैसे नॉमिनेट की बात करें, it received the award by beating, तो इसके अंदर रसगुल्ला भी आया था, बीकानेरी भुजिया भी थी, रतलामी सेव भी थी, बहुत सारी चीजें नॉमिनेट हुई थी, लेकिन मोस्ट पॉपुलर जीआई टैग का अवार्ड हैदराबादी हलीम को ही दिया गया है। ठीक है, चलो फिर चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। यहाँ तक आप लोगों ने इन सारी चीजों के बारे में पढ़ा, अब चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर।
अगला पॉइंट आता है हमारा ये, union home minister Amit Shah और union home minister Amit Shah first of its kind step in the country has launch Hindi version of MBBS. हाँ भाई, अब एमबीबीएस डॉक्टरी की पढ़ाई का किसमें होगी? हिंदी में। हिंदी में डॉक्टरी की पढ़ाई को अभी हाल ही में उसका जो कोर्स है वो हमारे अमित शाह जी ने भोपाल मध्य प्रदेश से शुरू किया है। भोपाल मध्य प्रदेश से शुरू किया है और ये कहा है कि अब एमबीबीएस की पढ़ाई हिंदी में भी कर सकेंगे। पहले तो स्टार्टिंग में कुछ ही सब्जेक्ट की बुक्स आई हैं हिंदी में, लेकिन आने वाले टाइम में पूरा का पूरा मेडिकल की पढ़ाई जो है वो हिंदी में आसानी से की जा सकेगी। तो Hindi version of MBBS books का अभी हाल ही में अमित शाह जी ने कहां पर लॉन्च किया? भो, भोपाल, भोपाल मध्य प्रदेश, वही भोपाल भो जहां पर राजा भोज एयरपोर्ट भी है। राजा भोज एयरपोर्ट भी भोपाल में पड़ता है। ठीक है, चलो ये भी क्लियर हो गया। आगे बात कर लेते हैं, एट्थ एडिशन हुआ सरंग, एक फेस्टिवल है Republic of Korea, the festival of India, India का फेस्टिवल जो रिपब्लिक ऑफ कोरिया में मनाया गया 30 सितंबर से लेकर 14 अक्टूबर तक साउथ कोरिया के अंदर। बस इतना सा याद रखना है, सरंग का कोरियन मीनिंग होता है लव, ठीक है। स्पेसिफिकली मतलब इंडिया और साउथ कोरिया के रिलेशंस को बढ़ावा देने के लिए ना ये सरंग फेस्टिवल हुआ कोरिया में। बस इतना सा याद रखना है, सरंग फेस्टिवल कहां पर हुआ? कोरिया में। सरंग फेस्टिवल कोरिया के अंदर हुआ है, इंडिया और कोरिया के रिलेशन को बढ़ावा देने के लिए, इंडिया और कोरिया के कल्चरल रिलेशन को बूस्ट करने के लिए ये फेस्टिवल मनाया जाता है। ठीक है, सरंग इंडियन फेस्टिवल कोरिया में। चलो ये भी पता चल गया। आगे चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की ओर। अगला आता है हमारा e government survey 2022, the future of digital government has been released by the United Nations Department of Economic and Social Affairs. It assesses the digital government landscape across all 193 member states. India has ranked 105th. E-government survey. E-government survey की बात चल रही है, मतलब सिंपल सा है एक index, e government development index. E government development index में इंडिया का प्लेस क्या है? 105th। E government development index में, ई गवर्नमेंट डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया का प्लेस क्या है? 105th E government development index में। ठीक है, पता चल गया है। India has ranked, India has ranked 61st in the e participation index. 61st आया ई पार्टिसिपेशन इंडेक्स। और पहले पर टॉप पर कौन रहा है? पहले पर डेनमार्क टॉप पर रहा है ई गवर्नमेंट डेवलपमेंट इंडेक्स में, while Japan rank first in e participation index. देखो दो इंडेक्स है, ई गवर्नमेंट इंडेक्स और e participation index. E government index में 105th प्लेस रहा इंडिया का, ई पार्टिसिपेशन इंडेक्स में 61st प्लेस रहा। ई गवर्नमेंट इंडेक्स में टॉप किया डेनमार्क ने और ई पार्टिसिपेशन इंडेक्स में टॉप किया किसने? वो किया जापान ने। ठीक है, ये दो ही पॉइंट है, ई गवर्नमेंट इंडेक्स और ई पार्टिसिपेशन इंडेक्स। वैसे अगर ये छोड़ भी दो, ऐसा कोई इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, लेकिन ना थोड़ा सा पता होना चाहिए कि ये गवर्नमेंट पार्टिसिपेशन इंडेक्स होता है, ई गवर्नमेंट इंडेक्स होता है, क्योंकि ना आजकल डिजिटल चीजों को बढ़ाया जा रहा है, बहुत ज्यादा डिजिटलाइजेशन डिजिटलाइजेशन को प्रमोट किया जा रहा है, तो ऐसा क्वेश्चन पूछ भी सकते हैं। देख लीजिएगा बस इतना सा पॉइंट। ई गवर्नमेंट इंडेक्स में इंडिया का प्लेस 105th, पहले पर डेनमार्क। ई पार्टिसिपेशन इंडेक्स में इंडिया का प्लेस 61st, पहले पर जापान। बस यही याद रख लेना, ठीक है। किसने पब्लिश किया? United Nation Department of Economic and Social Affair ने इसको पब्लिश किया है, इस इंडेक्स को रिलीज किया है, ठीक है। वो आप लोगों को याद रखने की जरूरत नहीं। अब जो वर्ल्ड लेवल का इंडेक्स है तो बेसिकली यूनाइटेड नेशन ने ही जारी किया होगा, ऐसे ऐसे नए नए इंडेक्स यूनाइटेड नेशन ही लाता है। तो यूनाइटेड नेशन का जो department of economic and social affairs है उसने इस इंडेक्स को जारी किया था, ठीक है। चलो आगे बात कर लेते हैं हंगर इंडेक्स में। हंगर इंडेक्स की बात करें तो हंगर इंडेक्स के अंदर अभी हाल ही में इंडिया का प्लेस क्या रहा? इंडिया का प्लेस रहा 107th। इंडिया का प्लेस रहा 107। हंगर इंडेक्स को जारी कौन करता है? कंसर्न वर्ल्ड वाइड। और उसके साथ साथ उसके साथ साथ ये जो वेल्थ एंड लाइफ है ये जारी करते हैं, ये दोनों मिलकर इसे जारी करते हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स को। ग्लोबल हंगर इंडेक्स को जारी किसने किया? पता चल गया, ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन ने। इंडिया का प्लेस क्या है? 107। इंडिया का प्लेस ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 107। और हंगर इंडेक्स किसके अकॉर्डिंग मेजर करते हैं? चार पैरामीटर है, छोड़ दो, सिर्फ इतना सा याद रखो। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया का प्लेस 107। टोटल कितनी कंट्री ने पार्टिसिपेट किया? 121। ठीक है, देखो ना, हमेशा और हमेशा आप लोग स्मार्ट स्ट्रेटेजी को फॉलो किया करो। हार्ड वर्क में तो आप लोग इसके अंदर बहुत सारी चीजें देख सकते हो, इसके पैरामीटर्स क्या होते हैं, इसका जो ऑर्गेनाइजेशन इसे जारी करता है वो किन किन मेजर्स को फॉलो करता है, पहले पर कौन आया है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैंने पहले का भी लिखा है, लेकिन नहीं, जो जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इंडेक्स होंगे उसका फर्स्ट प्लेस भी पढ़ेंगे, इंडिया का प्लेस भी पढ़ेंगे, रिलीज किसने किया वो भी देख लेंगे। लेकिन जो जो कम लेस इंपॉर्टेंट है, हंगर इंडेक्स में इंडिया का प्लेस जानो, ठीक है। अब इसको रिलीज कौन करता है? देखो, कंसर्न वर्ल्ड वाइड के साथ जर्मनी का एक और ऑर्गेनाइजेशन है, दोनों मिलकर इसे पब्लिश करते हैं हंगर इंडेक्स को। याद रहे, ठीक है, नहीं तो छोड़ दो। जितनी चीजें माइंड में रह पाए ना उतनी चीजों को ही फोकस किया करो बस, ठीक है, चलो आगे बात करते हैं इंटरपोल। ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट मैं इसको बोल सकता हूं, very very important. International police, international criminal police organisation को बोलते हैं इंटरपोल। इंटरपोल जिसका हेडक्वार्टर लियोन नाम की जगह फ्रांस में है। लियोन, लियोन फ्रांस में हेडक्वार्टर है इंटरपोल का। इंटरपोल की अभी हाल ही में जो मीटिंग हुई थी 18 से लेकर 21 अक्टूबर को, ये हुई थी नई दिल्ली में। नई दिल्ली में इंटरपोल की मीटिंग हुई। याद रखिएगा ninetieth meeting of, ninetieth meeting of Interpol. Interpol की नाइंटियथ मीटिंग कहां पर हुई है? तो इंटरपोल की नाइंटियथ मीटिंग ये कौन से प्लेस पर हुई है? दिल्ली में हुई है। इंटरपोल की फुल फॉर्म क्या है? International criminal police organisation. International criminal police organisation. ठीक है, मीटिंग भी पता चल गई, हेडक्वार्टर भी पता चल गया। इस बार मीटिंग कहां पर हुई? इंडिया के अंदर नई दिल्ली में हुई। तो अगली बार कहां होनी है? जब भी कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, हर साल इंडिया में तो करवाएगा नहीं, थोड़े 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 दिनों के बाद ये अपना मीटिंग वेन्यू प्लेस चेंज करते चले जाएंगे हर साल का। तो अगले साल होगी मतलब नाइन्टी फर्स्ट। इस बार कौन सी हुई? नाइंटियथ। तो अगले साल की नाइन्टी फर्स्ट मीटिंग ऑफ इंटरपोल ये कहां पर होगी? ये कहां पर होगी? Vienna. Vienna to host Interpol general assembly in two thousand two thousand twenty three. तो याद रख लेना वियाना, वियाना ऑस्ट्रिया के अंदर है ना, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं, Austria, A U S T R I A, Austria, ना कि ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, अगले साल इंटरपोल की मीटिंग 2023 में वियाना के अंदर, जो ऑस्ट्रिया की कैपिटल है, वहां पर होनी है। वियाना के अंदर नाइन्टी फर्स्ट होगी। अभी वाली कहां पर हुई? दिल्ली में, नाइंटियथ। नाइन्टी फर्स्ट कहां पर होगी? वियाना ऑस्ट्रिया में। इंटरपोल का हेडक्वार्टर कहां पर है? लियोन फ्रांस में। ठीक है, चलो सारी इंफॉर्मेशन क्लियर हो गई। आगे चलते हैं the city of Hyderabad. Hyderabad को अभी हाल ही में मिला grand winner at international association of horticulture horticulture producers world green city award. बस इतना सा याद रखना है, हैदराबाद को ग्रीन सिटी का अवार्ड मिला है। हैदराबाद को ग्रीन सिटी का अवार्ड दिया गया है। वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 में कौन से प्लेस को वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड मिला है? याद रख लीजिएगा हैदराबाद। हैदराबाद वैसे भी तो ग्रीन सिटी है, इंडिया में दो ही ग्रीन सिटी हैं, दो ही ग्रीन सिटी हैं, एक तो हैदराबाद पहली पहली, उसके बाद मुंबई, दो को ही ग्रीन सिटी बोला जाता है। पहली पहली हैदराबाद, दूसरी कौन सी है? मुंबई। और अभी हाल ही में वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2020 में हॉर्टिकल्चर प्रैक्टिसेस में ये जो अवार्ड मिला है वो किसको मिला है? हैदराबाद को दिया गया है। ठीक है, इतना सही याद रखना है, हैदराबाद को दिया गया। उसका हैदराबाद का कोई प्लान होगा Green garland to the state of Telangana, वो इनको बहुत अच्छा लगा, जिस कारण से ये अवार्ड अभी हाल ही में हैदराबाद को दिया गया है। ठीक है, याद रखिएगा, grand winner of International Association of Horticulture Practices World Green City Award, World Green City Award Hyderabad को मिला। इंडिया की पहली पहली ग्रीन सिटी हैदराबाद ही है। चलो आगे चलते हैं बुक पर। एक बुक साहिल सेठ जी ने लिखी है, जो आईआरएस ऑफिसर हैं, IRS officer joint commissioner GST and custom के, ठीक है, uh, इनके अभी हाल ही में इन्होंने एक बुक लिखी है, बुक का नाम है a confused mind story. A confused mind story ये किसने लिखी है? कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी ये साहिल सेठ जी ने लिखी है। कंफ्यूज जब भी किसी पर्सन का माइंड होता है ना, वो जिंदगी में कभी नहीं कर कुछ कर सकता है, कुछ भी नहीं कर सकता, सिर्फ और सिर्फ वो कंफ्यूज ही है। मेरे टीचर ने मुझे एक कहानी सुनाई थी, कहते कि ना एक पर्सन था, वो ना गाड़ी से जा रहा था, गाड़ी से जा रहा था और उसके आगे से एक डॉगी गया और ना गाड़ी बहुत ही स्पीड में थी और स्पीड में उसने ब्रेक भी लगाई, ब्रेक भी लगाई, लेकिन जो डॉगी था वो यहाँ से जाता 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 उसकी गाड़ी के नीचे आ गया और डॉगी की डेथ हो गई। डॉगी की डेथ हो गई, वो आगे चलता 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 यहाँ पर डॉगी की डेथ हो गई। उसके बाद ना ये जो दूसरा उसके साथ पर्सन बैठा था, दूसरा पर्सन बोला कि ना यार डॉगी की डेथ हो चुकी है, देख मतलब गलत किया है हमने, वैसे डॉगी की गलती क्या थी, डॉगी की गलती क्या थी, और वो बिना किसी भी गलती के यहाँ पर मारा जा चुका है। बात तो सही थी। अब यहाँ पर जो पर्सन था, जो ड्राइवर था, उसने कहा डॉगी की कोई गलती नहीं थी, लेकिन गलती थी उसकी कंफ्यूजन की। डॉगी गाड़ी के आगे आया, जैसे उसने ये वाली ये देखी गाड़ी आ रही है, वो सोचने सोच में पड़ गया इधर जाऊं या इधर जाऊं, इधर जाऊं या इधर जाऊं, वो बीच में खड़ा होकर इधर हो गया या इधर जाऊं। और जब भी वो पर्सन कंफ्यूज था ना, तो वो बीच में ही खड़ा रहा, ना तो वो इधर हुआ ना तो वो इधर हुआ। अगर उसके माइंड में कंफ्यूजन ना होती, या तो सीधा निकल जाता तो आराम से बच जाता, सीधा निकल जाता तो आराम से बच जाता, बैक हो जाता तब भी बच जाता। बीच में रहकर उसने सोचा एक मिनट, कई बार जिंदगी समय नहीं देती है सोचने का, तो ये बात याद रखना, अपने माइंड को कभी कंफ्यूजन में मत लाना, तुम्हें जो करना है उसकी ओर बढ़ जाना, आगे सक्सेसफुल हो या ना हो लेकिन उसकी ओर जरूर बढ़ जाना। उसकी कंफ्यूजन से मौत हुई थी, ना कि उसकी आई हुई थी। लोग क्या कहते हैं, कुत्ते की आई थी, इस पर्सन की आई थी तो वो डेथ हो गई। नहीं नहीं नहीं, उन्होंने ये जवाब दिया कुत्ते की आई नहीं थी, कुत्ता कंफ्यूज था, जिस कारण से उसकी डेथ हुई है। तो बहुत सारी कहानियां हैं, चलो अभी तो सिर्फ इतना याद रखो, कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी किसने लिखी है, साहिल सेठ जी ने लिखी है। चलो आगे बात कर लेते हैं श्रीलंकन ऑथर, जिनका नाम क्या है, शीहन, शीहन कारुण तिलका, कारुणा तिलका को मिला है अभी हाल ही में बुकर प्राइज 2022 का। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बुकर प्राइज 2022 श्रीलंका के ऑथर शीहन को मिला है। श्रीलंका के ऑथर शीहन को दिया गया है उनके नोवेल के लिए the seven moons of Maali Almeida, ठीक है, the seven moon of Maali Almeida, the seven moons of Maali Almeida, ठीक है, इसके लिए उनको ये बुकर प्राइज दिया गया है। तो याद रखिएगा, वर्ल्ड का एक माना ताना लीडिंग लिटरेरी अवार्ड है बुकर प्राइज। वर्ल्ड का माना ताना, जैसे इंडिया का सबसे बड़ा लिटरेरी अवार्ड कौन सा है, ज्ञानपीठ अवार्ड है ना, ठीक है, वैसे ही वर्ल्ड का सबसे माना ताना लीडिंग टॉप अवार्ड जो है वो है बुकर प्राइज, जो मिला है श्रीलंका के ऑथर शीहन को, उनकी novel the seven moons of Maali Almeida के लिए उनको ये दिया गया है। आगे बात कर लेते हैं। The government of India has appointed Bharti Das. Bharti Das बनी है इंडिया की CGA, controller general of account. एक होते हैं CAG, comptroller and auditor general, एक होते हैं CGA, controller general of account, ठीक है। ये जो कैग होते हैं वो डिपार्टमेंट की ऑडिट करने के लिए होते हैं, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। और ये सीजीए होते हैं, ये ACCOUNTS को चेक करने के लिए होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के ACCOUNTS को देखने के लिए सीजीए, अकाउंट को ऑडिट करने के लिए कैग। और कैग कौन है इंडिया के? अरे पता है इंडिया के कैग कौन है सर? इंडिया के कैग तो हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू इंडिया के कैग है। और सीजीए कौन है इंडिया के? सीजीए, सीजीए अभी बनी है, पता चल रहा है आपको, भारती दास। भारती दास बनी है इंडिया की CGA, controller general of account. और कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कौन है? वो है गिरीश चंद्र मुर्मू। याद रखना है। आगे बात कर लेते हैं फिलेंथ्रोपिस्ट की लिस्ट आई, मतलब परोपकार करने वाले, दान करने वाले लोगों की लिस्ट में इंडिया में सबसे टॉप पर आए शिव नडार। एचसीएल का नाम सुना होगा ना आप लोगों ने। एचसीएल कंपनी के जो फाउंडर कह सकते हैं शिव नडार, जिनकी बेटी रोशनी नडार है, जो पूरा का पूरा बिजनेस अब वो संभाल रही है, ठीक है। तो परोपकार डोनेशन देने में सबसे टॉप पर आए हैं शिव नडार। शिव नडार याद रखिएगा 2022 की Hurun India philanthropy list, Hurun India philanthropy list में सबसे टॉप पर जो आए हैं वो आए हैं शिव नडार, जिन्होंने एक साल में 1161 करोड़ रुपए का डोनेशन दिया है। One one six four, one one six four six one, one one six one crore के डोनेशन के साथ सबसे टॉप पर इंडिया में हुरन इंडिया फिलेंथ्रोपी लिस्ट में शिव नडार ने टॉप किया है, एचसीएल के फाउंडर ने।
आगे बात कर लेते हैं इंडिया के नए सीजीआई बने, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पढ़ा रखा है। इंडिया के अभी फिफ्टियथ चीफ जस्टिस बने हैं, फिफ्टियथ चीफ जस्टिस बने हैं जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़। बस इतना सा याद रखना है, D Y Chandrachud chief justice of India, chief justice of India. हमारी जो सुप्रीम कोर्ट होती है ना, सुप्रीम कोर्ट में टोटल 34 जजेस होते हैं, जिसमें से एक होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, बाकी 33 होते हैं अदर जजेस। ठीक है, ये भी याद रखना है, बाकी 33 होते हैं अदर जजेस, एक होते हैं chief justice of India, total 34 जजेस हैं। कहां पर? हमारी सुप्रीम कोर्ट में। तो याद रखना है, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने अपॉइंट किया डी वाई चंद्रचूड़ को इंडिया का fiftieth chief justice of India. Chief justice of India. इनसे पहले यू यू ललित थे, यू यू ललित की ड्यूरेशन समाप्त हो गई, उसके बाद ये बने हमारे कौन, नए चीफ जस्टिस, जिनका नाम क्या है, डी वाई चंद्रचूड़। आगे बात करते हैं अगले पॉइंट पर, Asian football confederation. Asian football confederation ने अनाउंस किया Qatar will host the 18th edition of Asian Football Confederation Asia Cup. Asian Football Confederation का एशिया कप 2023 में अगले साल कहां पर होना है? कतर में। अभी कतर में क्या हुआ था? फीफा वर्ल्ड कप फुटबॉल वाला, अगले साल एशिया वाला होना है। ठीक है, अभी तो फुटबॉल तो पूरे वर्ल्ड लेवल का हो गया, अब एशियन कंट्री का एशिया कप 2023 वो भी कतर में ही होना है, याद रखिएगा, वो भी कतर में ही होना है। एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन ने अनाउंस किया 18th edition of Asian Football Confederation का एशिया कप 2023 में होना है। ठीक है, और फीफा वर्ल्ड कप अभी कतर में हुआ था, जिसका मास्कोट क्या रखा था, याद है ना, लाइब। मास्कोट क्या रखा था? लाइब। चलो आगे बात कर लेते हैं यहाँ पर अगले पॉइंट पर, फीफा। देखो तू ताजुनी, Tazuni, a fun football loving penguin, has been unveiled as a official mascot of International Federation of Association of Women's World Cup Australia and New Zealand 2023। अभी हाल ही में ना फीफा का वुमेन्स वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होना है। ऑस्ट्रेलिया का, सॉरी फीफा का मेंस वर्ल्ड कप तो हो गया कतर में, जिसका मास्कोट क्या रखा? लाइब रख दिया। क्या रखा? लाइब रख दिया। अब फीफा का वुमेन्स वाला होना है, फीफा का मेंस वाला हो चुका है 2022 में, 23 में फीफा का वुमेन्स वाला ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होना है, उसका मास्कोट क्या रखा है? ताजुनी। उसका मास्कोट ताजुनी। मेंस वाले का लाइब, वुमेन्स वाले का ताजुनी। चलो ये भी पता चल गया है। ये देखो मेंस वाले का क्या रखा था? लाइब नाम का पक्षी। चलो आगे देखो, इंडिया की वुमेन क्रिकेट टीम Captain Harmanpreet Kaur has won the 18th edition of Asia Cricket Council Women 2020 Asia Cup. Sri Lanka को हराते हुए वुमेन 2020 एशिया कप किसने जीता है? इंडिया ने जीता है। वुमेन्स 2020 एशिया कप अभी हाल ही में, ठीक है, जो एशियन क्रिकेट काउंसिल का, एशियन क्रिकेट काउंसिल का, आईसीसी का नहीं है, ये एशियन क्रिकेट काउंसिल का है। एशियन क्रिकेट काउंसिल का वुमेन 2020 एशिया कप अभी हाल ही में इंडिया की टीम ने जीता है। इंडिया की टीम ने श्रीलंका को हराते हुए जीता है। हुआ कहां था? बांग्लादेश में। बांग्लादेश में हुआ था, श्रीलंका को हरा दिया, इंडिया ने जीता Asian cup 2022 women's 2020 world cup, women's 2020 Asia cup, world cup नहीं, एशिया कप। आगे बात कर लेते हैं, तो अब क्रिकेट की बात चल रही है तो आपको ये तो पता ही है बीसीसीआई के नए, बीसीसीआई के नए प्रेसिडेंट कौन बनाए गए हैं? रॉजर बिनी। बीसीसीआई के नए जो प्रेसिडेंट बनाए गए हैं उनका नाम क्या है? रॉजर बिनी। याद रखना है, रॉजर बिनी किसके प्रेसिडेंट है? बीसीसीआई के। ओके, और उसके तो पता ही है बीसीसीआई तो इंडिया लेवल पर है, वर्ल्ड लेवल पर कौन सा है? आईसीसी, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसके कौन है? Greg Barclay. Greg Barclay ICC के हैं। बीसीसीआई के प्रेसिडेंट कौन बने? रॉजर बिनी। ठीक है, रॉजर बिनी। अब आप ये सोचो सर जय शाह है, जय शाह सेक्रेटरी है ना कि प्रेसिडेंट है। ठीक है, जय शाह तो सेक्रेटरी है, प्रेसिडेंट नहीं है। आगे बात चलती है डेज पर, एक आता है world food day. Food day कब मनाया जाता है? सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर को, क्योंकि इस दिन ना 1945 में एफएओ की एस्टेब्लिशमेंट हुई थी, जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है ना रोम इटली में, रोम इटली में जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है उसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी इस दिन, जिस कारण से इस डे को सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर को फूड डे मनाते हैं। कौन सा day? Food day. Food day से एक दिन पहले hand washing day, hand washing day से एक दिन पहले स्टैंडर्ड डे। तो याद करो ये मैंने ट्रिक भी बनवाया था, पहले खाना, खाने से पहले, खाने से पहले हैंड वॉश करना, हैंड वॉश करने से पहले खाने का स्टैंडर्ड चेक करना। पहले स्टैंडर्ड चेक करो फोर्टीन्थ को, फिफ्टींथ को हैंड वॉश करना है, फिर उसके बाद सिक्सटींथ को खाना खा लेना है। फूड डे से एक दिन पहले hand washing day, hand washing day से एक दिन पहले स्टैंडर्ड डे। तो याद रख लेना ये है food day sixteenth of October, fifteenth को हैंड वॉशिंग और फोर्टीन्थ को स्टैंडर्ड डे होता है। ठीक है, और खाना खुना खाने के बाद किसके बारे में सोचना? पॉवर्टी कैसे दूर की जा सकती है। International day for the eradication of poverty, international day for the eradication of poverty ये 17 अक्टूबर, सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को मनाया जाता है, जिसका theme Dignity for all the practice, dignity for all the practice था। ठीक है, खाना खुना खाने के बाद किसके बारे में, पॉवर्टी के बारे में सोचना है। Dignity for all the practices इसकी थीम है। International day for the eradication of poverty की। आगे statistics day, world statistics day twentieth of October को होता है, जिसका theme data for sustainable development, data for sustainable development. ये वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे है, इंडिया वाला नहीं है। इंडिया वाला तो पीसी महालानोबिस जी की याद में, इंडिया वाला पीसी महालानोबिस जी की याद में उनतीस जून को मनाया जाता है। इंडिया में स्टैटिस्टिक्स के फादर पीसी महालानोबिस, उनकी याद में मनाया जाता है। ठीक है, वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे बीस अक्टूबर और इंडिया वाला स्टैटिस्टिक्स डे वो होता है उनतीस जून को, जो पीसी महालानोबिस जी की याद में मनाया जाता है। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट आप लोगों ने पढ़े, ये थे अक्टूबर के वीक थ्री के। अब हम बात करेंगे अक्टूबर के वीक फोर पर। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए क्वेश्चन, नए करंट अफेयर, नए पॉइंट्स के साथ। अच्छे तरीके से समझिएगा, देखिएगा। पीडीएफ के बारे में मैंने पहले बताया हुआ, शुभम सर को बोल देना, मैं सेंड करवा दूंगा। Thank you to all of you, thank you so much, thanks to all.